आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Flowers are trimerous and hypogynous in family Papilionaceae. पूछा गया है कि जो यहाँ पे स्टेटमेंट है उसमें फ्लावर्स जो है वो trimerous यानी उनमें तीन पेटल्स पाए जाते हैं और hypogynous ओवरी यानी जो ओवरी है वो सुपीरियर ओवरी होता है। कौन से फैमिली में? तो Papilionaceae फैमिली में, जिसको हम लोग फैमिली फैबेसी के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पे जो गिवन है स्टेटमेंट सही है या गलत है वो बताना है। तो बेसिकली फैबेसी या फिर Papilionaceae फैमिली में अगर हम लोग देखें तो वहां पे पेंटामेरस फ्लावर पाया जाता है। पेंटामेरस का मतलब है कि जो पेटल्स होते हैं या फिर हम लोग सेपल्स भी पकड़ सकते हैं, मेनली पेटल्स ही होता है जिनका नंबर्स जो है वो फाइव इन नंबर्स होता है। और साथ में फैबेसी फैमिली में एक चीज सही है कि इनका जो स्ट्रक्चर या फिर जो इनका ओवरी का पोजीशन पाया जाता है वो सुपीरियर ही होता है, यानी hypogynous जो ओवरी है वो पाया जाता है Papilionaceae फैमिली में या फिर फैबेसी फैमिली में। लेकिन जो trimerous कहा गया है ये बिल्कुल गलत है, तो स्टेटमेंट जो है ये फॉल्स हो जाएगा। बाकी अब अगर बात करें कि trimerous यानी जो पेटल्स हैं वो तीन नंबर में और सुपीरियर ओवरी पाए जाते हैं, तो ये फैमिली है फैमिली लिलिएसी, यानी लिली फैमिली में अगर देखें तो वहां पे पेटल्स जो है वो तीन नंबर में पाए जाते हैं और ओवरी जो है वो सुपीरियर होता है। अब अगर हम लोग ओवरी के स्ट्रक्चर्स को देखें तो ओवरी का स्ट्रक्चर जो है वो इस तरीके से होता है, जहां पे ओवरी पहले बना हुआ रहता है और उसके नीचे से क्या होता है कि पेटल्स सेपल्स ऐसे ग्रो करते हैं और ओवरी जो है वो एकदम अलग से ऊपर में बना हुआ रहता है। तो ये हो गया पूरा आंसर, जहाँ पे स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।